दोस्तों हम सभी जानते हैं कि निर्जी वस्तू में नकरात्मा कुर्जा होती हैं नकरात्मा कुर्जा वाली वस्तू एंग घर में रखने से मनुष्य को दुर्भाग गया और गरीबी के सामना करना पड़ता है आज हम आपको आठ ऐसी चीजों के बारे बताने चा रहे हैं जिने भूलकर भी घर में नहीं रखना चाहिए अगर इन आठ चीजों में से एक विवस्तू आपके घर में मौजूद हो तो उसे तुरांथ हटा दे लाकि घर में समरित्थी आ सके चली जानते हैं कौन सी है आठ चीजे जने घर में रखने से गरेबी अर्दरिता दोनुहाती है दोस्तो अकसर लोगों के घरों में फटे पूराने कपडो की एक पूटनी होती है फटे पुराने कपड़ों या चादरों से भी घर में नाकरात्मा कोर्चा का निर्माण होता है इस तरह के कपड़ों को दान कर देना चाहिए या इसका किसी और कामे उवियों करना चाहिए वही दोस्तों देवी देवताओं की फटी हुई पुरानी तस्वीरे या खंडित हुई मूर्तिया भी उनमें से एक है उन्हें किसी नदी में प्रवावित कर देना चाहिए देवी देताओं की तस्वीर या मुर्तियों को नेश्चित संख्या और स्थान पर ही रखना चाहिए ऐसे ही देवी या देवताओं की तीन-तीन मुर्तिया या तस्वीरे होने पर वास्तु दोश होता है गर की छट पर पड़ी गंदगी से भी पैसों की तंगी को बढ़ावा बलता है। इससे परिवार के भरकत पर बुरा प्रभाव पड़ता है। घर की छट पर कबाड़ा या फालतू समान बिल्कुल न रखे। इससे परिवार के सदस्यों पर पूरा प्रभाव पड़ता है। साथ ही इससे पितरदूश भी उत्पन होते हैं कई लोग अपने घर में आनावश्यक पत्थर, नग, अंगूठी, ताबीज या अन्य किसी तरह के सामान को घर में कहीं भी रख देते हैं बिना इस जानकर ये कौन सा नग फाइदा पहुचा रहा है इसलिए दोस्तों इस तरह के सामान को घर से पहार निकालते या गैर जरूरी वस्तू को घर में नहीं रखना चाहिए इससे घर में वास्तुदोश बन होता है जिसके कारण लक्ष्मी का आग्वन रुक चाता है विशेशकर काँच की कोई भी सामागरी घर में तूट फूट वाली नहीं होने चाहिए कहते हैं कि ताजमहल का चित्र डूपती हुई नाओ या जहास फुआरे जंगली जानुरों के चित्र या काटेदार पौधों के चित्र घर में नहीं लगाने चाहिए इससे मन पर बुरा प्रभाव वड़ता है लगातार इन चित्रों को देखते रहने से जीवन में अच्छी घटना ये घटना बंद हो जाती है वहीं दोस्तों घर में बनने वाले मकडी के चाले तुरंत अटा दे घर या दुकान के कोई भी अलमारी टूटी हुई नहीं होनी चाहिए टूटी अलमारी पैसों के नुकसान का कारण बनती है इसके लावा काम नहोने पर अलमारी को हमेशा बंद करके रखे अलमारी को बेवज़ा खुल रखने से हर तरह के कामों में रुकावट आती है और धन भी पानी की तरह भेह जाता है तो दोस्तों ये आठ वास्तु दोश जिन से आप पाश सकते हैं अगर आप को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शियर जरू करें धन्यवाद